हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। आज का ये नया वीडियो में आप सभी को ढेर सारा बहुत सारा स्वागत है। मेरा नाम है गोपाल। तो दोस्तों आज का इस वीडियो में हम बात करेंगे launch intent के बारे में। ये जो एक्टिविटी है दोस्तों इसे हम बनाएंगे sketchware pro में, ठीक है। दो तरीके से बना सकते हैं। sketchware pro के अंदर ब्लॉक्स, जो कोड का ब्लॉक्स है उसका इस्तेमाल करके भी आप बना सकते हैं, नहीं तो दोस्तों आप कोड का इस्तेमाल करके भी बना सकते हैं, ठीक है। और दोस्तों बनाना बहुत ज़्यादा आसान है launch intent, ठीक है। और ये करता क्या है दोस्तों, आपको ये वीडियो पूरा लास्ट तक देखना पड़ेगा, तभी जाके आपको इसके बारे में अच्छे से समझ में आएगा और आप सीख भी जाएंगे, ठीक है। तो इस वीडियो को दोस्तों आप पूरा लास्ट तक देखिएगा और आज का ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है, खास करके नया क्रिएटर्स के लिए है, जो भाई लोग नया नया sketchware में ऐप बनाना सीख रहे हैं उनके लिए, ठीक है। तो दोस्तों अगर अभी तक भी आपने इस वीडियो को लाइक नहीं किया है, सब्सक्राइब नहीं किया है तो दोनों कर दीजिए। तो चलिए दोस्तों आज का इस वीडियो को स्टार्ट मारते हैं। दोस्तों यहाँ पर मैंने sketchware pro को ओपन करके रखा है, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। दोस्तों जो launch intent होता है ना, उसका मतलब क्या होता है, आप एक ऐप से दूसरा ऐप में जा सकते हैं, ठीक है। आपने दूसरा ऐप का लॉन्चिंग पैकेज यहाँ पर दे के रखे हैं, तो उसकी मदद से आप एक ऐप से दूसरा ऐप में आप लॉन्च कर सकते हैं। तो मैं आपको यहाँ पर करके दिखाऊंगा दोस्तों, आसान तरीका मैं आपको यहाँ पर दिखाऊंगा, करना बहुत ज़्यादा आसान है दोस्तों। आ, सबसे पहले दोस्तों हम यहाँ पर इंटेंट को लेंगे, ठीक है। दोस्तों आप कोड का इस्तेमाल करके कर सकते हैं, नहीं तो आप जो है ये जो कंपोनेंट और ब्लॉक का इस्तेमाल करके भी आप कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ पर दिखा रहा हूँ। यहाँ पर मैंने एक बटन लेता हूँ, आप यहाँ पर देख सकते हैं। मैं थोड़ा सा इसको और भी अच्छा बनाने के लिए मैं क्या करता हूँ, इसको मैं मैच पेरेंट करता हूँ और इसका जो ग्रेविटी है मैं इसको सेंट्रल सब कर देता हूँ, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों मैंने एक बटन लिया। सबसे पहले तो दोस्तों मैं आपको ये जो कोड की मदद से करना सिखाता हूँ, ठीक है। यहाँ पर मैं कोड आपको दिखाता हूँ दोस्तों, ठीक है। ये जो कोड है आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है, L A U N C H, ठीक है। उसके बाद intent T E N T बराबर है इंटेंट का, हम इसको देखिए ख़त्म कर देते हैं, तो ये हो गया है दोस्तों। ये जो कोड है ना, आप यहाँ पर देख सकते हैं, ये कोड आपको आप लिख सकते हैं, ठीक है। और जो पैकेज नेम आपको देना है, आप यहाँ पर ग्रीन कलर का देख सकते हैं। ये जो पैकेज, जो भी ऐप को आप ओपन करना चाहते हैं उस ऐप का पैकेज नेम आप यहाँ पर एंटर कर दीजिए। पैकेज नेम आपको पता होगा, ठीक है। <clears throat> तो आपको यहाँ पर पैकेज नेम एंटर करना पड़ेगा। यहाँ पर intent launch intent get package manager get launch, आप यहाँ पर देख सकते हैं इंटेंट फॉर पैकेज सॉरी, ठीक है, आप यहाँ पर देख लीजिए ये पूरा का पूरा कोड है दोस्तों। कोड अगर आप कोड कॉपी करना चाहते हैं तो आप वीडियो से कॉपी कर सकते हैं, ठीक है। तो दोस्तों आप कोड का इस्तेमाल करके भी आप कर सकते हैं, या फिर दोस्तों अगर आप चाहते हैं ब्लॉक का इस्तेमाल करके तो आप ब्लॉक का इस्तेमाल करके भी बना सकते हैं। यहाँ पर देखिए, यहाँ पर दोस्तों मैं कंपोनेंट आपको चाहिए सबसे पहले, यहाँ पर इंटेंट इंटेंट वन, ठीक है, मैंने इंटेंट वन करके दोस्तों मैंने ये जो है कंपोनेंट ऐड किया है। वहाँ पर चलते हैं हम बटन में, यहाँ पर चलते हैं और इसका हम सम, समझने के लिए हम इसका टेक्स्ट को चेंज कर देते हैं, ये टू कर देते हैं, ठीक है। दोस्तों आपको दिखाई दे रहा होगा, मैं आपको बस सिंपल करके मैं आपको दिखाने की कोशिश कर रहा हूँ। ऑन क्लिक, तो बटन नंबर थ्री, ठीक है, जब भी ये क्लिक किया जाएगा तो यहाँ पर दोस्तों हम जो है ब्लॉक सेट करेंगे। कंपोनेंट में आइए, हमने जो इंटेंट का ब्लॉक लिया था, जो कंपोनेंट ऐड किया था, तो उसका ब्लॉक हमें यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। उसके बाद सेट पैकेज आप यहाँ पर देख सकते हैं। उसके बाद स्टार्ट एक्टिविटी, ठीक है, ये तीनों को आपको लेके यहाँ पर लगा देना है। उसके बाद दोस्तों आप इसका पर क्लिक करके आपको व्यू कर देना है, क्योंकि हमें दिखाई देगा, डायल या फिर कॉल नहीं करना है। उसके बाद जो कंपोनेंट हमने ऐड किया है उसको सेट कर देना है, सेट कर दिया है। उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर पैकेज नेम को ऐड करना है, तो पैकेज नेम हम यहीं से ही कॉपी कर लेते हैं। कोई भी पैकेज नेम को आप दे सकते हैं दोस्तों, जो ऐप आप ओपन करना चाहते हैं उस ऐप का पैकेज नेम आप यहाँ पर दे सकते हैं, ठीक है। आप पैकेज नेम आपको कहाँ से मिलेगा, ठीक है दोस्तों, आप जो है ना, मैं आपको दिखाता हूँ, रुकिए दोस्तों, ये है ऐप चेकर। ऐप चेकर नाम का एक ऐप आपको गूगल प्ले स्टोर में मिल जाएगा, या फिर दोस्तों एपीके एडिटर, बहुत सारे ऐसा एप्लीकेशन है जहां से दोस्तों आप जो है ना किसी भी प्रकार किसी भी ऐप का ऐप पैकेज नेम को आप पता कर सकते हैं। पैकेज नेम जो है ना, ये वाला पैकेज नेम लिखा हुआ है, आपको इसे कॉपी कर लेना है, ठीक है, पूरा पूरा कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद मतलब जो ऐप को यूट्यूब है, फेसबुक है, इंस्टाग्राम है, किसी ऐप को अगर आपको ओपन करना है तो उसका पैकेज नेम को ही आपको कॉपी करना पड़ेगा। पैकेज नेम को कॉपी करने के बाद, ठीक है दोस्तों, ये जो ऐप है ना आपको प्ले स्टोर में मिल जाएगा, ऐप चेकर अच्छा ऐप है, बहुत सारे ऐप है दोस्तों, बहुत सारे ऐप की मदद से आप आपको बस ऐप का जो पैकेज नेम है ना वो पता करना है आपको किसी भी तरह से, जिस ऐप को आप लॉन्च करना चाहते हैं तो उस ऐप को दोस्तों आप कॉपी कर लीजिए। कॉपी करने के बाद दोस्तों आप यहाँ पर पेस्ट कर दीजिए, ठीक है, पेस्ट कर दीजिए। यहाँ पर देखिए मैंने पेस्ट कर दिया उसका पैकेज नेम को, इसी इसी ऐप को ही मैं ओपन करना चाहता हूँ। करने के बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं आपको इंस्टॉल करके दिखा देता हूँ, ठीक है, आपको अभी समझ में आ जाएगा दोस्तों। ये देखिए यहाँ पर ये इंस्टॉल करके मैं आपको दिखा दे रहा हूँ ये launch intent को।
ठीक है, तो इसको मैं ओपन करता हूँ। तो दोस्तों आप यहाँ पर देखिए ये एक ऐप है, ठीक है, और इस ऐप के अंदर मैंने यहाँ पर launch intent लेके रखा है। इसका पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये देखिए ये मेरा जो ऐप है दोस्तों, ये मेरा ऐप है, ये ओपन हो गया है, ठीक है। <coughs> यहाँ पर आप, मैं आपको दिखा देता हूँ। उसके बाद इसको मैं जो है कट कर देता हूँ, इसको मैं लेता हूँ। उसके बाद इसका पर मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए जो कैलकुलेटर का दोस्तों जो ऐप है वो यहाँ पर ओपन हो गया है। इसका पर मैं क्लिक करता हूँ, ये देखिए मेरा जो ऐप है ये ओपन हो रहा है और यहाँ पर मैं क्लिक करता हूँ तो ये कैलकुलेटर का ऐप ओपन हो रहा है। तो ये है दोस्तों launch intent, ठीक है। आप जिस ऐप का पैकेज नेम यहाँ पर एंटर करोगे ना, मैं आपको दिखाता हूँ दोस्तों, यहाँ पर जो भी ऐप का पैकेज नेम अगर आप यहाँ पर देते हैं यहाँ पर, तो ये उसी ऐप को ही ओपन करेगा, लॉन्च करेगा, ठीक है। ये launch intent है दोस्तों। और यहाँ पर दोस्तों मैंने आपको कोड दिखा दिया है, आप कोड का इस्तेमाल करके भी दोस्तों जो है आप बना सकते हैं, ठीक है। कोड में कोई भी स्पेस वगैरह कोई भी कुछ गड़बड़ ना करे, कोड आप देख लीजिए कोड किस तरीके से लिखा गया है, ठीक है। अगर आप सोच रहे हैं यहाँ पर मैं स्पेस दे दूंगा तो ये काम करने लगेगा, तो नहीं, स्पेस नहीं देना है दोस्तों। कोड में जैसा लिखा गया है आपको कोड को ऐसा ही इंटर करना पड़ेगा, नहीं तो आपका जो है एरर आ सकता है, ठीक है। तो दोस्तों मैं उम्मीद करता हूं आपको हमारे ये वीडियो अच्छा लगा होगा। अगर अच्छा लगा है तो जरूर लाइक कीजिए, चैनल को SUBSCRIBE कीजिएगा, ठीक है। कोई भी क्वेश्चन है, कोई भी सवाल है तो जरूर comment कीजिएगा, ठीक है। और SUBSCRIBE करके घंटी बटन को ऑल नोटिफिकेशन पर सेट कीजिएगा, क्योंकि इसी टाइप का interesting interesting videos दोस्तों मैं इसी चैनल पर हर रोज अपलोड करते रहता हूं। टाइम पे आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, अभी के लिए इतना ही, बाय बाय।